हाई मैं मैं एक नया चाइनीज फोन लाउंच हुआ है वह है कोमियो एस वन और आज मैं इस फोन की अन्बॉक्सिंग करने जा रहा हूं इस पर काफी सारे फीचर्स दिया हूं जैसे की 2gb जैसे की 100 डेस की एक्स्रा वारंटी 30 डेस का रिप्लेस्मेंट वारंटी है और यह सारे फीचर्स जो है आट हजार नौसुन अपने रुप्रे में एविलेबल है और फुल मेटल बॉड़ी का बना हुआ है चलिए देखते हैं तो यह बॉक्स कोमियो एस वन का रैड कलर की पै वारंटी वारंटी भी है छे महीने की और अपग्रेड ओफर का मतलब यह है कि अगर आप एक साल के बाद कंपनी को फोन रिटन करोगे तो 40 परसेंट वाल्यू मिलेगा इसका बट आपको सामने कोमियो का ही फोन खरीदा पड़े इन ओफर्स के बारे में अधिक जानकरी के अब आप कंपनी के वेबसाइट में जाके उनकी टर्मस & कंडिशन्स चेक कर सकते हैं चलिए बॉक्स ओपन करके इसके बाकी के कॉंटेंट्स भी देख लेते हैं कि क्या है इसमें तो यह है है जासा कि आप देख सकते है कि हैंड सेट पे एक स्टिकर लगा हुँ है उस पे स सेंसर है 13 Megapixel camera है back or front 8 Megapixel camera 2700 image की बैटरी है इस पीछे की और जो camera है वो dual camera लगता है बट dual camera नहीं है light sensor phone metal unibody का बना हुआ है design काफी अच्छा है और इसके बाकी के contents देख लेते हम क्या है इसमें as usual user guide और warranty card और इसके अलावा आपको screen protector भी साथ में complimentary आता है और एक back cover silicon case वो भी साथ में दिया हुआ है silicon case जो है वो काफी अच्छा quality guy dotted silicon case है और data cable है normal जो आता है same ejector tool earphone और charger नीचे की और speaker charging unit और earphone jack है और उपर की तरह फोम की जो है वो fingerprint sensor का भी काम करती है right side में volume की और power on a button है उपर की और पुछ नहीं है पीछे 13 megapixel का camera है विद्धी flashlight और जैसा कि मैंने का यह metal body का बना हुआ है इसका design काफी अच्छा है दिखने में काफी खुबसूरत फोन है जैसे कि आप देख सकते हो पीछे की और जो दिजाइन दे रखा है वो भी काफी अच्छा है और left side पे SIM tray है hybrid SIM है इसमें आप दो SIM या एक memory card और एक SIM दाल सकते है चलिए फोन को अनकर के उसके अनने फीचर्स देख लें इसका दिस्पले 5.2 इंच का HD IPS दिस्पले है अच्छे खासी है और पाकी जो परफोर्मेंस है फोन का वो तो यूज करने के बाद ही कवता चलेगा के कैसा है फिनाल तो यह अन्बोक्सिं वीडियो है तो इसमें चारा कुछ नहीं कर पाएंगे हम और देखते है आगे क्या परफो होता है शायमी का वीवो का वैसे ही इसमें भी कोमियो का खुद का यूजर इंटरफेस दे रखाया है जो एंड्रोइड बेस्ट है इस फोन में 2GB RAM के अला हुआ 32GB इंटरनल मेमरी दे रखा है तो काफी इनफ हो जाता है 32GB फोर फोन विदिन 10,000 काफी अच्छी मेमरी दे रखी है और जैसा कि मैं जो फर्स्ट इंप्रेशन जो मेरा फोन पे है इसमें अभी फिलाल लागिंग इस्यू तो कुछ दिखाई न करेंगे इसका कुछ पता नहीं चलीका अग कर अफना का है चलिया network我在你要 को भी सेट कर के देख लेते हैं और fingerprint का fingerprint register करना है तो हलके से press करके इसको register करना चाहिए यह देखो यहाँ पर थोड़ा भी ज़्यादा दब जाता है तो यह भार आ जाता है क्योंकि यह home key button जो है वो press भी होता है और press होने के करन्ड वो home key button home page पर लेके चला जाता है तो इसे fingerprint को अगर आपको set करना है तो बहुत हलके हाथ से set करना पड़ेगा तो यहां मुझे ध्यान रखते हुए बहुत हलके हाथ से set करना है तो finger को तो अच्छे से recognize कर रहा है उसमें कोई doubt नहीं है तो यह हो गया set अब यह lock करके on करने पर एकदम easily recognize कर रहा है चलिए camera का भी test camera quality okay है और इसमें boke mode भी दे रखा है बड़ जैसे ही हम boke mode को on करते हैं तो camera थोड़ा slow हो जाता है तो इसमें थोड़े improvements company कर सकती है शायद software update करके तो यह थी इसकी unboxing 8,990 में यह काफी अच्छा फोन निकाला है दिखने में काफी खुबसूरत फोन है और फीचर्स भी इसके ठीक-ठाक से हैं कर दो